नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का यहाँ पर फिर से एक और बार Supercoaching AE JE by Testbook के यूट्यूब चैनल पे। तो नया सेशन आज, उम्मीद है ज़्यादा बच्चे आएंगे पढ़ाई करने के लिए, क्योंकि मैं तो डेली सेशन ले रही हूँ, बट आप लोग कम इंटरेस्टेड लग रहे हैं पढ़ाई करने में। बट आप लोगों को ज़्यादा इंटरेस्टेड होना चाहिए, आपको बोलना चाहिए मैम आज ये सेशन ले लो, वो सेशन ले लो, बट आप लोगों में इंटरेस्ट कम है। मे बी जब वैकेंसी आए तो आप में भी इंटरेस्ट आ जाए, पर तब तक का वेट मैं नहीं कर सकती, क्योंकि फिर बच्चे बोलते हैं मैम ये वाला टॉपिक करा दो, ये टॉपिक करा दो, फिर कम समय में बहुत सारे टॉपिक कराना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए मैंने पहले से ही पढ़ाना शुरू कर दिया है। आप लोगों की श्रद्धा है, जब पढ़ना है उसको पढ़ लीजिएगा। जब आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाए, नोटिफिकेशन भी नहीं, जब एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाए तब जब आप जागेंगे ना, तब आप मेरी पुराने वीडियोस देखकर पढ़ लीजिएगा, हम पहले से पढ़ा के रख दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए होमवर्क क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उससे पहले ज़रूरी सूचना, RRB ALP की क्लासेस चलती हैं, आधे बच्चों को पता ही नहीं होगा, तो बताना मेरा फ़र्ज़ है, अटेंड करना आपका फ़र्ज़ है, देख लीजिए अपना अपना, ठीक है ना। पाँच बजे साइंस की क्लास लेते हैं गौरव सर, छः बजे मैं रीजनिंग की क्लास लेती हूँ और सात बजे मैथ्स की क्लास हिमांशु सर लेते हैं। पाँच छः सात टाइम याद रख लो, एएलपी के लिए हम तीनों आते हैं, ठीक है। अब चलते हैं आगे homework question. Good evening Krish, चलिए फटाफट आंसर करेंगे। ये आप लोगों को कल पढ़ाया गया था। गुड इवनिंग सदामिनी। कल क्या पढ़ाया था? कल टॉपिक था हमारा क्यूब्स एंड डाइस, कैसे ऑपोजिट फेसेस हम देखते हैं, पता करते हैं, उसके तीन मेथड हम लोगों ने देखे। फिर हमने फोल्डेड अनफोल्डेड में कौन सा क्यूब बन सकता है, कौन सा नहीं बन सकता, उसका क्या क्राइटेरिया रहता है, वो डिस्कस किया, स्टैंडर्ड डाइस डिस्कस किया, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। उसी के बेस पर ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो फटाफट आंसर करेंगे। तब तक मैं सोच रही हूँ क्यों ना सेशन को शेयर कर दिया जाए, है ना, क्या पता और दो चार बच्चे आ ही जाएं। पूछा क्या है, एन के ऑपोजिट क्या होगा। एन कहाँ है? एन फर्स्ट डायग्राम में मिल रहा है, जी बिल्कुल मिल रहा है। सेकंड में मिल रहा है, मिल रहा है। अब एन दोनों में है, यहाँ पर एन का एज जो है डॉलर के साथ मिल रहा है, डॉलर ऑपोजिट नहीं होगा, ऑप्शन में नहीं है, छोड़ दो। ये वाला एन का एज जो है परसेंटेज से मिल रहा है, तो परसेंटेज ऑपोजिट नहीं होगा एन के।
यहाँ पर ये वाला एन का एच जो है वो एट द रेट से मिल रहा है तो वो भी ऑपोजिट नहीं होगा, कैंसिल। एंड से यहाँ पर मिल रहा है, ये भी नहीं होगा, कैंसिल। बचा एक हैशटैग, एन के ऑपोजिट हैशटैग आएगा, ऑप्शन नंबर टू। क्लियर है? बोलो हाँ अगर क्लियर है तो। फिर चलें आगे। चलो, गुड इवनिंग अर्चिता। नेक्स्ट चलते हैं। आंसर दिया है पहले तो अभिषेक को गुड इवनिंग। आंसर दिया है क्रिश ने, अनूप ने और रोजालिन ने। हैशटैग तो ठीक है, आंसर टू भी ठीक है। अनूप थर्टीन कहाँ से आया? शायद किसी दूसरे ऑप्शन, किसी क्वेश्चन का आंसर आपने कर दिया है, नो प्रॉब्लम। चलिए आगे चलते हैं। छोटी सी बात है, इतनी सी बात है कि यहाँ पर आपको मिल रही है एएलपी और टेक्नीशियन की सुपर कोचिंग, जिससे आप C B T one, C B T two दोनों के लिए ही तैयार हो सकते हैं। अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है तो आपके पास और बेटर ऑप्शन है तैयारी करने का। सुपर कोचिंग अभी से परचेज करेंगे तो बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको। सुपर कोचिंग में आपको वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, स्टडी नोट्स मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे और साथ में डाउट सॉल्विंग सेशन भी मिलेंगे। सारी चीज़ें एक साथ, वो भी कम दामों में। सिर्फ कूपन कोड लगाना है मेरा नेहा, जैसे मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। ठीक है, कैसे लेना है ये डिस्काउंट वो एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर आ जाओ अपने यूट्यूब पर, जैसे ही आओगे देखो मात्र दस बच्चे देख रहे हैं, ठीक है कोई बात नहीं, जैसी जिसकी श्रद्धा। सेशन को लाइक करके सेशन को शेयर कर दीजिएगा। Super coaching AE JE by Testbook को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। फिर चलेगा शो मोर पे। शो मोर पे जैसे ही जाओगे आपको यहाँ पर क्या मिलेगी, यहाँ पर आप सुपर कोचिंग परचेज कर सकते हो। S S C, I M D, D R D O, A E J E, R R B, L P जिसकी भी चाहिए उसकी सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आप जाके आप R R B L P technician भी यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। बस ज्वाइन करना है, अप्लाई कूपन पे जाना है, अप्लाई कूपन पे मेरा नाम लिखना है, क्या नाम है, नेहा। जैसे ही अप्लाई करोगे आपको डिस्काउंटेड रेट में सुपर कोचिंग मिल जाएगी। फिर तैयारी करते रहना, नोटिफिकेशन जब आएगा तब आएगा, फिर उसकी भी तैयारी बेहतर तरीके से कर लेना। चलो आज का टॉपिक, दो टॉपिक होंगे आज कवर। पहला टॉपिक पेपर फोल्डिंग कटिंग, दूसरा topic complete the incomplete pattern. ठीक है, क्वेश्चन किस टाइप के होते हैं वो मैं बता देती हूँ। पेपर फोल्डिंग कटिंग में क्या आता है पहले वो देखते हैं। आ, ओम तपासे वो तो मैंने चेक नहीं किया है, मुझे उसके बारे में एक बार चेक करना पड़ेगा। गुड इवनिंग कृति, रुक जाओ भाई पहले ठंड लग रही है।
चलो अब सॉर्टेड है। सुनो बात मेरी, paper folding, paper folding cutting किस बला का नाम है जानते हैं। चौकोर कागज है, इसको हमने फोल्ड किया, वो आपको एरो देगा कि इस तरह से फोल्ड किया, यानी कि नीचे की तरफ फोल्ड हो गया। फिर वो आपको एरो देगा कि ऊपर फोल्ड हुआ है, ऐसे बन गया। फिर वो क्या करेगा, लो भैया हमने इसको काट दिया, ठीक है, हमने इसको काट दिया। ये जब हम स्कूल में पढ़ते थे वो आते थे ना एक पेपर लेके कि आप ऐसे काटो वैसे काटो, ऐसे डिज़ाइन बन जाएगा। वो अपने प्रोडक्ट बेचने आते थे, कोई केवी का बच्चा है तो पता होगा उन्हें। अब अब इसको क्या करना है, खुलने के बाद कैसा लगेगा हमें ये बताना है। अब जब बंधा इस था तो खुलेगा भी उसी तरह से, तो पहले ये वाला हिस्सा खुलेगा इसका, यहाँ सर्कल यहाँ ट्रायंगल, फिर ये ऊपर की तरफ खुलेगा, ऊपर की तरफ खुलेगा तो बीच में ट्रायंगल आ जाएंगे, फिर सर्कल आ जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा सा फिगर हमें मिल जाएगा। समझ आ रही है बात? तो इसे कहते हैं पेपर फोल्डिंग एंड कटिंग। ये जो फोल्डिंग और कट किया है हमने, इसको बहुत ही वैरायटी ऑफ तरीके से हम पेपर कट कर सकते हैं, वो हम आगे क्वेश्चन के थ्रू चेक करेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट है कंप्लीट द पैटर्न। आपके पास मान लीजिए एक फोर साइडेड फिगर है, स्क्वायर बना लेते हैं, आपको तीन पार्ट दे देगा, ठीक है। पार्ट कैसे होंगे, मान लीजिए ऐसा पार्ट दे दिया, ऐसा दे दिया और फिर ऐसा दे दिया। आपको देखो यहाँ पे खाली है, यहाँ पे आपको बताना होगा कि क्या लगाएं कि ये जो पोर्शन है कंप्लीट हो जाए। तो पैटर्न को कंप्लीट करना, इसको कहते हैं कंप्लीट द इनकम्प्लीट पैटर्न. तीन हिस्से दिए हैं, चौथे हिस्से में क्या आएगा वो पूछ रहा है। तो चौथा हिस्सा कैसा होना चाहिए, जो चौथा हिस्सा है ट्रायंगल, फिर सर्कल और फिर स्क्वायर की लाइन होनी चाहिए। ये जब यहाँ रखा जाएगा तो ये इसको कंप्लीट कर देगा, तो ये यहाँ आ जाएगा। ये बात समझ आ गई? तो इस तरह से हम पैटर्न को कंप्लीट करते हैं। गुड इवनिंग कार्तिक, समझ आ गया। अब क्वेश्चन के थ्रू अगर हम इन क्वेश्चंस को देखेंगे, इसको देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ आएगा। पहला क्वेश्चन कंप्लीट द पैटर्न, तीन पोर्शन दिए हैं, चौथे पोर्शन में out of the four options क्या लगेगा हमें बताना है। चलिए बताइए, अब देखो आंसर थ्री आ रहा है क्रिश का, नहीं क्रिश देखो ध्यान से, हेक्सागन बन रहा है ये वन टू थ्री, तो वन टू थ्री ऐसा बनेगा। जो फोर्थ पोर्शन है कैसा होना चाहिए, ऐसा, और बीच में लाइन, ठीक है। ये तो स्क्वायर बन गया, स्क्वायर नहीं चाहिए हमें, स्लैंट चाहिए, राइट। कहाँ मिल रहा है? ऑप्शन नंबर टू में मिल रहा है, ठीक है। Bye Kartik. Next question, complete the pattern का, फिर से पैटर्न कंप्लीट करके बताइए, थोड़ा जल्दी जल्दी बताइए। इसको अगर कंप्लीट किया जाए, यहाँ ऐसा, यहाँ ऐसा बनेगा, राइट। तो ये ऐसा कहाँ पर बन रहा है? मुझे तो ऑप्शन वन में बनता नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question paper folding cutting का है। अब इसको समझेंगे। ये पूरी शीट थी, डॉटेड लाइन दे दी, इसका मतलब यहाँ जो शीट थी वो ओवरलैप हो गई है, ठीक है। फिर जो बाकी डॉटेड लाइन है वो क्या दर्शा रही है, बाकी शीट भी यहाँ पर फोल्ड हो गई है। इसमें एरोज नहीं दिए, वरना एरो भी दिया जाता है कि ये इसके ऊपर फोल्ड हुई है और ये फिर इसके ऊपर फोल्ड हुई है। जिस तरह से फोल्ड होगी उसी तरह से खोली जाएगी, ठीक है। अब अगर ये ऊपर खोली जाएगी तो कैसी नजर आएगी? ट्रायंगल जो है नीचे की तरफ मुंह हो जाएगा इसका और सर्कल यहाँ आएगा। अब जब ये यहाँ खुलेगा, ट्रायंगल यहाँ पर आएंगे और सर्कल यहाँ पर आएंगे। तो ये फिगर हमें कहाँ देखने को मिल रहा है? ऑप्शन नंबर वन में मिल रहा है। सभी को समझ आ रहा है तो एक बार बता दो। यस अर्चिता, स्टार्टिंग सिंपल से है, झटका लग जाएगा बच्चों को, इसीलिए स्टार्टिंग सिंपल रखी है। अब सर्कुलर है ये, यहाँ पर भी देख सकते हैं, फुल शीट था, बीच में से इसको फोल्ड किया, फिर इसको फोल्ड किया तो ऐसे आया। अब एरो कैसे आएंगे? ये इधर, ये इधर, ये इधर, ऐसा एरो बनेगा। कहाँ पर बन रहा है? ऑप्शन नंबर चार में। समझ आ रहा है तो बताते चलो, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो देखें, ये वाला जब खुलेगा यहाँ ऐसा, ऊपर भी ऐसा ही बनेगा। कहाँ बन रहा है? ऑप्शन नंबर तीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट आंसर करेंगे, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। वन आंसर आया है, अच्छू का ए आया है, ओम ओके ए आंसर दे रहे हैं। अब ये कैसे कंप्लीट होगा? ये सिलेंड्रिकल कंप्लीट होगा और फिर ये आएगा सिलेंड्रिकल और एक लाइन कहाँ मिल रही है? देखो ऑप्शन वन में मिल रही है। ऐसे क्वेश्चंस में डायरेक्टली हमें मिल रहा है, बट ऑप्शन एलिमिनेशन के थ्रू भी कर सकते हैं। ऑप्शन एलिमिनेशन के थ्रू अगर बात करूँ, इस सर्कुलर के अंदर लाइन है, यहाँ नहीं है, ऑप्शन एलिमिनेट। लाइन ऐसी होनी थी, इस तरफ से दे दी, ऑप्शन एलिमिनेट। ये दूसरे क्वाड्रेंट का है, ये वाला जो है यहाँ का है, तो ये भी गलत, साफ साफ ऑप्शन वन हो जाएगा। ऑप्शन एलिमिनेशन के थ्रू हम चलेंगे जब हमारा फिगर बहुत कॉम्प्लिकेटेड सा दिया हुआ है, ठीक है। अभी सिंपल फिगर है तो आप इसको डायरेक्टली भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न फिर से आपको दिया गया है कंप्लीट द पैटर्न का, फटाफट आंसर करेंगे। कैसा बनेगा ये फिगर? हेक्सागन, सर्कल और ये लाइन, ठीक है। अब ये जो फिगर है ये इस क्वाड्रेंट का है, डोंट कंसिडर। आगे ये जो है लाइन इक्वल सी इक्वल आ रही है इसके पास, ये भी गलत होगा, ठीक है। और जो सर्कल है वो लाइन के अंदर नहीं है, एज पर है, ठीक है ना। फिर सेम चीज हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर हमें कैसे चाहिए था, ये फिगर जो है सीधी लाइन चाहिए, हेक्सागन में सीधी लाइन है, यहाँ नहीं मिल रहा है तो बचेगा ऑप्शन नंबर चार। सीधी लाइन हमारा हेक्सागन बनाएगी और ये अंदर की तरफ जा रहा है, ऑप्शन चार करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये स्टार कैसे बनेगा? ऐसे, राइट। तो ये कहाँ पर बन रहा है? ऑप्शन नंबर वन में बन रहा है। क्लियर है? चलो आगे।
इसको ऑप्शन एलिमिनेशन के थ्रू कर सकते हैं। वो कैसे? वो ऐसे कि ऑप्शन नंबर वन और थ्री की बात करूं, वो इस क्वाड्रेंट का नजर आ रहा है हमें, राइट। ऊपर का पोर्शन ये वाला जो है यहाँ पर है, तो ये कौन सा क्वाड्रेंट है? एक सेकेंड, कौन सा क्वाड्रेंट है? ये वाला क्वाड्रेंट है। ऑप्शन वन और टू, वन और थ्री एलिमिनेट हो जाएंगे। अब ऑप्शन टू और फोर में अगर हम कंपैरिजन करें, ये लाइन बाहर तक आ रही है तो ये लाइन भी बाहर तक जानी चाहिए। ये लाइन बाहर तक नहीं आई, यहीं पर ख़त्म हो गई, तो ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन चार सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सभी को समझ आ रहा है तो एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये जो डॉट है, डॉटेड लाइन जो है, इस पर इनको फोल्ड किया गया है। जब इनको फोल्ड किया तो ये ऐसे दिख रहा है, ठीक है। कई बच्चे रुमाल भी, चौकोर रुमाल ऐसे बचपन में ऐसे फोल्ड करते थे ना, वो पता नहीं क्या तकिया वकिया बनाने के लिए समथिंग, तो ऐसे बीच में फोल्ड किया, ठीक है। फिर कट किया तो जब ये पोर्शन यहाँ पर खुलेगा तो सर्कल आएगा, ये पोर्शन सब जगह सर्कल आएगा, एक जगह सर्कल अंदर रहेगा, एक एक बाहर रहेगा। तो कहाँ मिल रहा है? ऑप्शन नंबर वन में मिल रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज तो बड़े अच्छे बच्चे हो गए, सब लोग फटाफट आंसर कर रहे हो। गुड बॉयज एंड गर्ल्स। चलो फटाफट आंसर करो नेक्स्ट क्वेश्चन का। सेशन को लाइक भी कर दिया करो कंजूस बच्चों। ऑल राइट, ध्यान से देखना, एक सर्कल है, एक मेरी बर्फी है, ठीक है। बर्फी का शेप बर्फी जैसे ही रहने देना, सर्कल मत करना। यहाँ पर ये ट्रायंगुलर शेप में किया है तो पहले ये ट्रायंगल यहाँ आएगा। ट्रायंगल में जब इसको यहाँ पर बनाया जाएगा तो कुछ ऐसा बनेगा, सर्कल यहाँ बनेगा। जब ये पूरा यहाँ खुलेगा तो यहाँ पर सर्कल, यहाँ पर सर्कल और बीच में बर्फी शेप बनेगा। बाकी बच्चों के लिए डायमंड शेप हो सकता है, हम उसको डायमंड शेप कहेंगे। Option number three clear. Next, next question.
आज तो काफ़ी नए बच्चे देखने को मिल रहे हैं। ओम तपासे, महेश, केविन, क्रिश आर के, चलो बढ़िया है। तो आप सभी को क्या करना है, सेशन को शेयर करना है, बाकी फ्रेंड्स को भी बताना है। बेचारी नेहा मैम क्लास लेती हैं डेली, चले जाया करो, है ना, आ जाया करो, हमें भी अच्छा लगेगा। दो बच्चे आए हैं नए बच्चे, फिर वो और दो नए बच्चे लेकर आएंगे तो हमें अच्छा लगेगा। अब ये हाफ में डिवाइड हुआ, ये फिर हाफ में डिवाइड हुआ, यानी कि ये पूरे चार पोर्शन में डिवाइड हुआ है, ठीक है। ट्रायंगल जब ये ऊपर की तरफ खुलेगा तो ट्रायंगल नीचे आएगा, फिर ये ऊपर की तरफ खुलेगा तो फिर ट्रायंगल का मुंह ऊपर, फिर इसका नीचे। तो कहाँ पर हो रहा है? एज it is हमारे ऑप्शन चार में हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्चिता आप भी न्यू हो? ओहो अर्चिता, आप इतनी न्यू हो कि हम आपका नाम भी प्रोनाउंस नहीं कर पा रहे हैं। आपको क्या बुलाते हैं अर्चिता? अर्चिता अवस्थी, क्या मैं आपका नाम सही ले रही हूँ? I don't know आपको क्या बुलाते हैं। वैसे कल आकाश आपको अर्चू बुला रहा था, आज आकाश नहीं आया है, क्या बात है, जाने क्या बात है, आकाश नहीं आया है। यस क्रिश, हमने बताया आप न्यू हैं। चलिए ऐसे क्वेश्चंस में क्या करेंगे? <laughs> अच्छा सौदामिनी बता रही है अर्चुमा बुलाना है, ओके। एरो ऊपर, एरो बाहर, ट्रायंगल ऊपर, ठीक है ना। ट्रायंगल नीचे की तरफ है, ऑप्शन एलिमिनेट। आगे एरो उस तरफ चला गया, हमें कहाँ चाहिए? वेस्ट फेसिंग, कैंसल। आगे चलो, दो ऑप्शन बचे। ये ट्रायंगल जब ऊपर जाएगा नीचे की तरफ मुंह करेंगे दोनों, ये ऊपर की तरफ मुंह करे हैं, कैंसल, ऑप्शन नंबर तीन। समझ आ गया? नेक्स्ट, हम बर्फी बुला ले? नहीं, हम बर्फी नहीं बुलाएंगे आपको, फिर हमें भूख लग जाएगी, रहने दो, कुछ और नाम से बुलाते हैं। चलो आपको हम लड्डू बुलाएं, लड्डू, पेड़ा भी बुला सकते हैं, लड्डू तो ऑलरेडी आती है तो आपको पेड़ा बुलाएंगे। चलो ये यहाँ पर डायग्राम कंप्लीट हुआ, ये ऐसे कंप्लीट हुआ और ये ऐसे कंप्लीट हुआ।
ये इन्होंने क्रिस क्रॉस कर दिया, एक ही लाइन चाहिए थी, गलत बात। इन्होंने लाइन ही हटा दी, गलत बात। यहाँ एक्स्ट्रा लाइन लगा दी, गलत बात। ऑप्शन नंबर तीन। समझ आया कैसे ऑप्शन को एलिमिनेट करना है? आई बात समझ? अच्छा, सौदामिनी को हम रसगुल्ला बुलाएंगे, सौदामिनी को हम रसगुल्ला बुलाएंगे, ठीक है। अर्चिता को पेड़ा बुलाएंगे, सौदामिनी को रसगुल्ला बुलाएंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर करो, और इतना खाने पीने का बात मत करो, हमको भूख लग जाएगी, हम सेशन बंद कर देंगे, ठीक है ना। ये ऐसा लग रहा है वो करंट वगैरह नहीं जाते, ये क्रिश आर के इलेक्ट्रिक करंट वगैरह ऐसा लग रहा है ट्रैवल कर रहे हों। ये आपका सर्किट है, सर्किट में ट्रैवल कर रहे हैं करंट, और विंड स्पीड भी पता नहीं कैसा कैसा तो डायग्राम लग रहा है। चलिए कोई बात नहीं। ये जो स्क्वायर है <laughs> उसके बाहर की तरफ है ये ट्रायंगल दिख रहा होगा, तो ये स्क्वायर की तरफ होना चाहिए था, ये अंदर की तरफ है, कैंसल, बाकी सब हो सकते हैं। आगे चलो, ये जो पत्ती बनेगी यहाँ पे, पत्ती के बीच की जो लाइन है उसके लेफ्ट साइड में बाहर की तरफ डॉट है, राइट की तरफ अंदर है। यहाँ पे लेफ्ट की तरफ बाहर, राइट की तरफ अंदर, यहाँ पे लेफ्ट की अंदर, राइट की बाहर। तो लेफ्ट बाहर है, लेफ्ट अंदर है, लेफ्ट बाहर है, तो यहाँ पर ये वाली लाइन जो है लेफ्ट की अंदर की तरफ होगी। अंदर की तरफ कहाँ कहाँ दी है, यहाँ नहीं है, हटा दो, यहाँ नहीं है, हटा दो, हम इसको पहले ही हटा चुके थे। बचा ऑप्शन नंबर चार। चलो नेक्स्ट। यस, सौदामिनी ओडिशा का फेमस स्वीट है, इसीलिए हमने सोचा आपका नाम रसगुल्ला रखेंगे हम, रसगुल्ला। ऐसा भी कर सकते हैं, सौदामिनी रसगुल्ला तो अर्चिता गुलाब जामुन, एक रसगुल्ला एक गुलाब जामुन, ठीक है। देखो बर्फी आई है मेरी, काजू कतली, एकदम काजू कतली लग रही है ये, काजू कतली। चलो फटाफट आंसर करो <laughs> मजाक कर रहे हैं। और मजे की बात पता है क्या है, आंसर भी यही है, क्योंकि देखो ये ऐसे बनेगा और ये बन जाएगी हमारी काजू कतली, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
आप बच गई, रोजालीन बच गई हैं, तो रोजालीन का नाम रोज से है तो आप गुलकंद, ठीक है, आपको हम बुलाएंगे गुलकंद। आगे बताओ। ओके, चार पोर्शन में होना चाहिए, ठीक है, तीन पोर्शन है, हटा ही दो, चार है ही नहीं। रेक्टेंगल आएंगे बीच में हर जगह, ठीक है। ये ट्रायंगल बाहर की तरफ, फिर अंदर, फिर बाहर, ऐसा कहाँ पर नहीं मिल रहा, वो हटा दो। यहाँ नहीं मिल रहा, यहाँ भी नहीं मिल रहा, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। <laughs> हाँ सौदामिनी, हमको मीठा बहुत पसंद है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। इसीलिए हम ऐसे हैं, वरना हम किसी और जैसे होते। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन। ये ये लड्डू बर्फी, लड्डू बर्फी, दो लड्डू दो बर्फी कहाँ है? दो लड्डू दो बर्फी, ऑप्शन नंबर चार। क्लियर? नेक्स्ट। अच्छा आप न्यू हो तब भी आप तुक्का लगा रहे हो कि आपको स्वीट, अच्छा बर्फी बहुत पसंद है, ओके ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्या है, क्या है ये? फटाफट आंसर करो। चलो देखते हैं। ये इसका मिरर इमेज ही यहाँ पर बन जाएगा, तो कैसा बनेगा? ऐसा ट्रायंगल किधर होना चाहिए? वेस्ट की तरफ। सब में है नहीं है। यहाँ पर अंदर ट्रायंगल नहीं बन रहा, कैंसिल कर दो, ठीक है। यहाँ पे सिंगल लाइन है, डबल लाइन दे दी, कैंसिल कर दो, ठीक है ना। और ट्रायंगल अंदर की तरफ होना था, इन्होंने बाहर की तरफ कर दिया, cancel, option number two. Next question. अब ये, अच्छा प्रांजल का आंसर भी सेम है। अब प्रांजल भी आए हैं, उनका भी नामकरण करना पड़ेगा मुझे लग रहा है। प्रांजल का नाम क्या रखेंगे हम? प से प्रांजल, प से पेड़ा, इसका नाम पेड़ा रखेंगे। ओके डन। नेक्स्ट, अब ये थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है। अब हो गया लड्डू पेड़ा, अब सुन लो। ट्रांसपेरेंट शीट में अगर आप लोगों के पास ट्रांसपेरेंट शीट दी गई है तो पहले सुन लो फिर आंसर करना। ये एक ट्रांसपेरेंट शीट है, ठीक है।
ट्रांसपेरेंट शीट में यहाँ पर अगर कोई डिज़ाइन बना है, यहाँ पर कोई डिज़ाइन बना है, ठीक है, दोनों जगह कुछ कुछ डिज़ाइन बनाया गया है। फिर जब हम इसको फोल्ड करेंगे, ट्रांसपेरेंट है तो इसका मतलब दोनों तरफ से दिखाई देगा, तो जब हमने इसको फोल्ड किया तो ये हिस्सा इसके ऊपर आ जाएगा, सही बात है। जब उसको फोल्ड करेंगे तो जो इस तरफ था वो इस तरफ भी दिखाई देने लगेगा, बिकॉज इट इज ट्रांसपेरेंट, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्रॉब्लम फिगर दिया है, आपको क्या करना होता है, आपको ये जो डॉटेड लाइन है, आपको क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि फोल्ड किया जाता है डॉटेड लाइन से तो कैसा फिगर दिखाई देगा, ठीक है। तो जब हम इस डॉटेड लाइन से इसको फोल्ड करते हैं तो आप देख सकते हैं ये एक ही लाइन में है, ये भी एक ही लाइन में है। जब इसको फोल्ड किया जाएगा तो यहाँ पर एक फिगर बनकर आएगा ऐसा, ये इधर आ जाएगा, ये भी एक लाइन में है तो ये ऐसे बन जाएगा। ये फिगर हमें कहाँ बन रहा है, सी में। सी कहाँ है, ऑप्शन नंबर थ्री में। हेलो राहुल, हाँ हम याद रखेंगे। चलो next question. Welcome to sweet का भंडार प्रांजल। ओके, प्रांजल नहीं है, उसका नाम पेड़ा है, उसको पेड़ा बुलाओ। ट्रांसपेरेंट शीट का कॉन्सेप्ट समझ आया तो मेरे को एक बार बता दो। अर्चिता, हमने सिर्फ तीन ही नाम रखे हैं, आप गुलाब जामुन हो, सौदामिनी रसगुल्ला है, प्रांजल पेड़ा है, सिंपल सी बात है। चलो अर्चिता ने आंसर चेंज कर लिया बड़ी ही जल्दी से। और रोजालीन क्या है हमारी, वो गुलकंद है। अब ये देखो यहाँ पर एक ही लाइन में है, ये दोनों देखो एक ही लाइन में है, तो जब इसको हम इधर लाएंगे तो कैसा नजर आएगा, ऐसा ऐसा। कहाँ पर है ये ऐसा ऐसा, डी में, डी ऑप्शन नंबर चार में। नेक्स्ट, <laughs> अच्छा ठीक है, नाम नहीं भूलेंगे हम। डीआरडीओ के लिए क्वालिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ना है कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ना है, कौन सा पढ़ना है? पहले तो ये बताओ क्वांटिटेटिव पढ़ना है कि क्वालिटेटिव पढ़ना है। गुड इवनिंग राहुल, फोर आ रहा है आंसर, चलो हम चेक करते हैं। देखो राहुल, डीआरडीओ के लिए क्लास चल रही थी यहाँ पर मैम की, बट अभी डीआरडीओ का एग्ज़ाम हो गया है तो हम टेक ए का वेट करेंगे, टेक ए आएगा तब वापस कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। एक लाइन के बाद रेक्टेंगल हमें कहाँ मिल रहा है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ पर है, ऑप्शन नंबर चार, टिक कर दो, आगे चलो। नेक्स्ट, Next question, B answer आ रहा है, चेक करते हैं कैसे होगा। लाइन यहाँ आएगी, ये लाइन यहाँ, ये ट्रायंगल ऊपर और ऐसा, फिर सर्कल ऐसा। कहाँ पर आ रहा है, कहाँ पर आ रहा है? ऑप्शन नंबर दो में आ रहा है। आगे चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन। कल भी हम नॉन वर्बल ही पढ़ रहे होंगे। अभी नॉन वर्बल से शुरू किया है, counting figure, cubes and dice, paper folding, cutting हो गया है, तो कल भी इन्हीं में से कोई टॉपिक रहेगा नॉन वर्बल का ही। एग्जैक्ट टॉपिक बता देते, रुक जाओ, रुको ज़रा, सब्र करो। कल हिडन इमेज करेंगे, मिरर इमेज करेंगे, कल आकृति ढूंढेंगे, ठीक है। चलो यहाँ पर एरो, ओहो एरो ही गलत हो गया, एरो, और ये कैसा सा तो शेप है, कुछ तो शेप है, हम नहीं बना पाएंगे, रहने दो, कैंसिल, हम नहीं बनाएंगे। एरो आना चाहिए, सेकंड में एरो नहीं है, हटा दो। इसने तो मिक्स ही कर दिया, मिक्स नहीं करना था, जगह छोड़नी थी, हटा दो। इसने स्क्वायर का ट्रायंगल कर दिया, हटा दो, ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। ऑप्शन एलिमिनेशन से जल्दी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड डीआरडीओ वाला स्टेनो का, डीआरडीओ के लिए अभी राहुल जी क्लास नहीं चल रही है। आप RRB ALP की जो मैथ्स की क्लास चल रही है सात बजे आती है, आप वो देख सकते हैं, ठीक है, और बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। चेंज कीजिए, मैं क्लास अटेंड नहीं कर पाती हूँ। एसएससी जीडी की क्लास तो पहले बारह बजे थी, अब ग्यारह बजे हो गई है, अब ग्यारह बजे ही करनी पड़ेगी। अब क्या ही करें हम, क्या ही बोलें। नहीं, हम नहीं बनाएंगे, हम एग्जामिनर हैं, हम नहीं बनाएंगे, ठीक है।
ओके, ये तो रंगोली बन गई है। चलो रंगोली कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे ट्रायंगल कैसा आएगा? ऐसा, और ये सेमी सर्कल, ये ट्रायंगल का मुंह ऐसा, ये ट्रायंगल का मुंह ऐसा, ये सेमी सर्कल, ये सेमी सर्कल। ये दोनों ट्रायंगल के बेस एक तरफ है, यहाँ तो ट्रायंगल ही गायब कर दिया। लाओ बताओ, चलो कोई बात नहीं। फिर यहाँ पर अगर देखोगे दोनों के एज एक तरफ होने चाहिए, यहाँ पर दोनों के एज एक तरफ नहीं है, वर्टेक्सेस एक तरफ हैं, हटा दो। आगे चलो, आगे कहानी चलेगी। तो एक सर्कल यहाँ, एक सर्कल यहाँ आना था, इन्होंने गायब ही कर दिया, बड़े बेकार लोग हैं। ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। चलो नेक्स्ट। उस टाइम काम में बिजी होते हैं, मैं समझ सकती हूँ सौदामिनी, आप फिर उसको बाद में देख लीजिएगा। तीन बजे हुआ तो चलेगा, तीन बजे हम ऑलरेडी एसएससी IMD पढ़ा रहे हैं, एक साथ दो क्लास कैसे पढ़ाएंगे? बोलो बोलो बोलो, है ना, बोलो बोलो। यहाँ पर एन शेप बन रहा है साइड में, ठीक है ना। तो यहाँ पर जब इसको सेम बनाएंगे तो ज़्यादा पोर्शन ऊपर, नीचे दो पोर्शन। यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। यहाँ पे बीच में से लाइन गायब कर दी, बेकार लोग, हटा दो। ये वाला पोर्शन इधर आना था, हटा दो। अब इन दोनों में चेक करते हैं। इन दोनों की अगर मैं बात करूँ तो जब ये ऊपर जाता तो ये वाला पोर्शन नीचे आता और ये वाला पोर्शन ऊपर जाता, पर इन्होंने उल्टा करके गड़बड़ कर दिया, गड़बड़ हो गया है एकदम। ऑप्शन चार सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट। <laughs> प्रांजल, ऐसे कैसे पॉसिबल है यार? क्या मी, मीम यहाँ पे मीम चला रहे हो? फिर हम आप पे एक मीम बना देंगे, ऐसे मत करो, पंगे नहीं लेना मेरे से। आपको नहीं मालूम है हम पढ़ा सकते हैं, कैसे पढ़ा सकते हैं एक साथ दो दो क्लासेस? यहाँ पर एक स्क्रीन पे एसएससी IMD का क्वेश्चन देंगे, एक तरफ जीडी का क्वेश्चन देंगे, है ना। मतलब कुछ भी, हम ही मिले मजाक करने के लिए। चलो, पहली बात, बीच में दो सर्कल हैं, इन्होंने तीन कर दिए, गड़बड़ कर दी, इन्होंने एक हटा ही दिया, गड़बड़ कर दी, भारी नुकसान हो गया है, ठीक है। ये वाला यहाँ पे कटना था, कहीं और काट दिया, ऑप्शन तीन। नेक्स्ट, C B T one, C B T two दोनों की तैयारी RRB ALP technician की, जब आएगा फॉर्म आता रहेगा, हम तैयारी अभी से करेंगे सुपर कोचिंग के थ्रू। बस क्या करना है, मेरा कूपन कोड इस्तेमाल करना है नेहा, और आपको यहाँ पर डिस्काउंटेड रेट में क्या मिल जाएगी, सुपर कोचिंग। आपकी तैयारी हो जाएगी सुपर से ऊपर और आपका सिलेक्शन लिस्ट में नाम हो जाएगा एकदम ऊपर। समझ गए ना? तो क्या करना है, क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको सुपर कोचिंग लेनी है एएलपी और टेक्नीशियन की, और बस मेरा कूपन कोड इस्तेमाल करना है नेहा NEHA। ठीक है, चलो आगे। नहीं, हमको फेमस नहीं करिए। अच्छा, एक स्टूडियो में जीडी की, एक में IMD की। अच्छा, हम यहाँ पे क्वेश्चन देंगे, बच्चों क्वेश्चन करो, फिर हम भाग के दूसरे स्टूडियो जाएंगे, बच्चों क्वेश्चन करो, यही यही करते रहे बस हम, है ना। क्या चाहते हो, क्या चाहते हो? हम एक स्टूडियो से दूसरे स्टूडियो भाग भाग के पतले हो जाएंगे, चाहते हो क्या? डॉटेड लाइन से हमें, ओहो क्वेश्चन चेंज हो गया, रुक जाओ रुक जाओ। हाँ, अब ये डॉट कहाँ आएगी, यहाँ, और ये एट शेप, एट कहाँ आएगा, या फिर इसको कहूँ लाइन कहाँ आएगी, यहाँ आएगी। तो ये कहाँ पर बन रहा है, कहाँ पर बन रहा है, ऑप्शन नंबर दो में, नहीं तीन में बन रहा है। <laughs> चलो नेक्स्ट। हाँ, आपको तो मजे आएंगे ही। <laughs> ओह गॉड, ओह गॉड, प्रांजल बस मेरा डायलॉग मेरे पे ही मार रहे हो, शर्म नहीं आ रही? सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, मेरा डायलॉग है, मेरी बिल्ली मेरे से म्याऊं, ऐसे नहीं करो, आंसर करो फटाफट। <laughs> ओह गॉड, ये आ, आप क्वेश्चन पढ़ने आते हो या मेरे डायलॉग याद करने आते हो? हैं, जल्दी बताओ। हाँ, तो ये वाला स्क्वायर कैसे बनेगा? स्क्वायर, सर्कल और फिर स्क्वायर, कहाँ पे बन रहा है ये, कहाँ बन रहा है? ऑप्शन नंबर दो में बन रहा है। ठीक है, क्रिश आर के कह रहे हैं थोड़ी बात कम करो, हम कर ही नहीं रहे।
हम कर ही नहीं रहे अब, ठीक है। खुश, आप खुश रहिए, हम जा रहे हैं क्लास बंद करके। लो होमवर्क ले लो, करते रहना। डेली की क्लास है पाँच बजे साइंस की गौरव सर की, छः बजे मेरी और सात बजे मैथ्स की हिमांशु सर क्लास लेंगे। बाकी आप मुझे फॉलो कर लेना नेहा मैम टेक्स्ट बुक नाम के टेलीग्राम चैनल पे, और क्लास के अपडेट और पीडीएफ के लिए आप मुझे यहीं पर ज्वाइन कर सकते हो। मेरे जो भी सेशन होते हैं आपको यहीं पर उनके बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर super coaching AE JE by Testbook को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। होमवर्क क्वेश्चन दिया है वो आंसर कर देना। तीस में से कितने क्वेश्चन सही हुए और आज का दो कॉन्सेप्ट है, दोनों कॉन्सेप्ट समझ आए या नहीं वो मुझे बता देना। और क्रिश आर के आप भी आंसर कर देना। और हम अब बात नहीं करेंगे, अब हम चुप हैं, ठीक है, क्लियर। आठ बजे मिलते हैं, हाँ ठीक है, हम आठ बजे मिलेंगे। चलो चलते हैं, सेशन को एक बार लाइक कर दो। हाँ आठ बजे मिलेंगे सभी बच्चे, कायदे से आठ बजे आ जाना मेरी क्लास में। और देखो क्रिश आर के बाद ऐसी है, थोड़ा बहुत माहौल हंसी खुशी का रहना चाहिए, जैसे बच्चों को यहाँ पर याद भी होता रहे कि वो क्या पढ़ रहे हैं। और ये एक ऐसा टॉपिक है जहाँ पर हम इंटरेस्टिंगली उसको पढ़ सकते हैं, तो हम यहाँ पर ऐसे बातें करते हुए पढ़ेंगे तो भी चल जाएगा, ठीक है ना। बाकी नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। यस प्रांजल कह रहे हंसी मजाक नहीं होगा तो दिमाग फट जाएगा। नहीं ये ज़्यादा हो गया है, बट हाँ थोड़ा स्ट्रेस हो जाता है पढ़ते पढ़ते, तो थोड़ा मूड लाइटन करने के लिए हम थोड़ा सा हंसी मजाक कर सकते हैं, बट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में नहीं, जहाँ पर ज़्यादा दिमाग लगाना है वहाँ पर नहीं, ठीक है। तो चलिए अभी हम सेशन को एंड करेंगे। देखो कम से कम बीस लाइक ही कर दो, थोड़ा हमें भी अच्छा लगे। नाइनटीन हो गए हैं, ट्वेंटी कर दीजिए, फिर हम सेशन एंड करते हैं। मिलेंगे अगले सेशन में, ठीक है ना। आठ बजे मिलते हैं आप सभी लोगों से, तो तब तक के लिए हम चलते हैं। Bye bye and take care everyone.